तो गाइस मंडे नाइट रॉ खत्म हो चुकी है एंड अगर आज की रॉ को दोस्तों एक वर्ड में डिफाइन करना पड़ जाए तो मैं कहूँगा GOOSEBUMPS, क्योंकि अभी तक मेरे GOOSEBUMPS नहीं जा रहे हैं। रॉ का अंत जिस तरीके से आज उस तरीके से मैंने तो कभी नहीं देखा, इतने साल हो गए और सात साल से दोस्तों मैं वीडियो बना रहा हूं, मैंने इस तरीके की एंडिंग नहीं देखी है। डब्ल्यू क्रू को टेक आउट किया गया, the game triple H Chad Gable को टेक आउट किया, Wyatt six has finally arrived. इसके अलावा दोस्तों Seth रॉलिंस का रिटर्न हो चुका है और गाइज उन्हें वर्ल्ड हेवीवेट टाइटल का भी मौका मिल गया। लेकिन उससे जो सबसे बड़ी थिंग हुई वो ये, Drew McIntyre ने WWE को ही छोड़ दिया है, कहा स्क्रू दिस कंपनी और एरिना को लीव कर दिया। तो क्या कुछ हुआ है पूरे तरीके से डिस्कस कर लेते हैं। Do subscribe अगर आपको इसी तरीके अपडेट चाहिए, इसी तरीके का दोस्तों आपको अगर रिव्यू चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। यहां दोस्तों आज की रॉ जो लाइव थी वो गाइज हम लोगों को क्रिस्टी टेक्सास से लाइव देखने को मिल रही थी और गाइज इसके अंदर जो सबसे पहले एंट्री होती है वो दोस्तों लिटरली GOOSEBUMPS लाने वाली थी। ऐसी दोस्तों रिटर्न बहुत कम होती है रॉ के अंदर और डब्ल्यू वाले दोस्तों अक्सर अपने सरप्राइजेस को स्पॉइल कर देते, लेकिन यहां नहीं था। सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस की एंट्री हो जाती है, किसी ने नहीं सोचा था, सब लोग इंतजार करते हैं कि पहला सुपरस्टार कौन निकलेगा, जो कि none other than Seth freaking Rollins रहते हैं। Seth रॉलिंस का दोस्तों यहां हम लोगों को एंट्रेंस देखने को मिलता है और Seth रॉलिंस दोस्तों फिर रिंग के अंदर आते हैं और सबसे पहले ये चीज कहते हैं कि चूंकि आप सब लोग मुझे welcome back कह रहे हो, मैं आप लोगों को कहना चाहूंगा welcome back to Monday Night Rollins, जिस पर दोस्तों एक हम लोगों को दहाड़ सुनने को मिलती है लोगों की तरफ से। यहां Seth रॉलिंस कहते हैं कि वो कंपनी में वापस आ चुके हैं वेरी बेस्ट बनने के लिए। वेरी बेस्ट बना जाता है तब जब चैंपियनशिप को जीता जाता है और उनकी चैंपियनशिप जो कि उन्होंने बनाई है वो वापस चाहते हैं, यानी कि वर्ल्ड हेवी चैंपियनशिप, और वो ली जा सकती है सबसे आसान तरीके से मनी द बैंक के तरीके से। Money the bank ladder match जीतकर छह जुलाई को होने वाला है। आगे Seth रॉलिंस कुछ कह पाते कि गाइस डेमियन प्रीस्ट की एंट्री हो जाती है। डेमियन प्रीस्ट आते हो, डेमियन प्रीस्ट दोस्तों आते ही सार वहां सबसे पहले तो Seth रॉलिंस को कांग्रेस करते ये चीज कहते हैं कि तुझे वापसी करता देख मैं खुश हूं, लेकिन ये चीज बता दूं कि अब ये मंडे नाइट रॉलिंस नहीं बल्कि all right to the champ यानी कि डेमियन प्रीस्ट का शो बन चुका है। यहां आगे दोस्तों Seth रॉलिंस उनकी बेइज्जती कर देते हैं, वो चीज कहते हैं कि देख तू किस तरीके के चैंपियन है, देख हम दोनों के बीच में काफी सिमिलरिटी है, हम दोनों ने मनी द बैंक जीता, रेसलमेनिया में कैश इन किया, लेकिन जितना मैंने तुझे देखा है कहीं ना कहीं तू दोस्तों का सहारा लेता है। देख द शील्ड में मैं भी रह चुका हूं जो कि greatest faction of all time रहा है, लेकिन over the period of time मैंने फील किया खुद की आइडेंटिटी बनानी पड़ती है, तो what kind of champion you are, एक बारी सोच। जिस पर डेमियन कहते हैं कि बात इतनी सी है कि अगर तुझे मेरे चैंपियन होने पर शक है तो मैं अपनी चैंपियनशिप को दांव पर रखना चाहूंगा मनी इन द बैंक के अंदर, क्या तू एक्सेप्ट करता है? Seth रॉलिंस करते हैं कहते हैं कि आ, ये काफी आसान आंसर रहेगा, यस I accept. और ये मत भूलियो जब तक मैं शो में हूं, this is Monday Night Rollins. इसके बाद दोस्तों रिंग को लीव कर देते हैं और डब्ल्यू वालों ने दोस्तों को कंफर्म कर दिया है मनी इन द बैंक यानी कि 6 जुलाई को दोस्तों होने जा रहा है Seth freaking Rollins versus Damian Priest for WWE World Heavyweight Championship. तो तगड़ा मैच दोस्तों शुरू में ही कंफर्म हो गया। Damian Priest versus Seth is on. हमें एडम पियर्स से बात करते हुए नजर आ रहे हैं। चैड गेबल ये चीज कह रहे हैं कि उन्हें आईसी चैंपियनशिप के लिए मौका चाहिए। एडम पियर्स कहते हैं तेरे पास सारे मौके खत्म हो गए लेकिन तुझे एक मिस्ट्री ओपोनेंट दूंगा। मिस्ट्री ओपोनेंट दोस्तों चैड गेबल को यहां देखने को मिलते हैं, जो कि दोस्तों ब्रॉन स्ट्रोमैन रहता है। ब्रॉन स्ट्रोमैन ने दोस्तों चैड गेबल को हरा दिया, लेकिन उसके बाद चैड गेबल ने अपना गुस्सा अपने टीममेट्स पर उतारा। इस दौरान ओटिस प्रतिकार करते हैं, धक्का देकर दोस्तों वहां रिंग को लीव कर देते हैं। तो यहां दोस्तों मैक्सिम डुप्री और तोजावा की बेइज्जती कर रहे थे चैड, लेकिन ओटिस ने स्टेप अप किया। हम लोगों को बैक स्टेज देखने को मिल रहा है कि डेमियन पूछ रहे हैं फिन से, फिन तूने लास्ट वीक जो होटल की चाबियां थी लिव की वो तैने जेब में रख दी थी, तो तू वहां गया था क्या? जिस पर वहां दोस्तों हमारे फिन कहते हैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि मैंने उसे कूड़ेदान में डाल दिया। तो यहां दोस्तों शक की सुइया घूम फिर कर दोस्तों फिन के ऊपर आ गई थी और सिचुएशन काफी इंटरेस्टिंग बन गई थी। बात की जाए दोस्तों इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद दोस्तों जो अगली चीज हम लोगों ने देखी वो था गाइस ईयो स्काई का मैच। तो ईयो स्काई ने दोस्तों आज ट्रिपल थ्रेट में फेस किया है दोस्तों वेगा को, प्लस दोस्तों साथ ही साथ इस मैच में जेम्स भी थी जो कि न्यू कमर सुपरस्टार है। मैच वाज गुड, बहुत मजा आया। इसके अंदर दोस्तों ये चीज देखने को मिलती है कि लिव मॉर्गन जो है डिस्ट्रैक्ट कर देती है वहां बाकी के सुपरस्टार को, खासकर दोस्तों वो डिस्ट्रैक्ट करने आ रखी थी दोस्तों वहां वेगा को, क्योंकि आप जानते हैं कहीं ना कहीं वेगा को नापसंद करते हैं डॉम। तो यहां दोस्तों अंदर ईयो स्काई ने मौका का फायदा उठाया और गाइस अपना फिनिशर लगाकर दोस्तों कियाना जेम्स की वो पिनफॉल ले गई। तो यहाँ ईयो स्काई क्वालिफाई कर गई है दोस्तों मनी द बैंक के लिए और वो पहली क्वालिफायर रही रही है। बात की जाए इसके बाद क्यों, इसके बाद दोस्तों हम लोगों को सेमी जेन की तरफ से सेगमेंट देखने को मिलता है। सेमी जेन रिंग के अंदर आते हैं और ये चीज कहते हैं कि उन्होंने चैड को हरा दिया और अब वो चाहते हैं एक नया ओपोनेंट, जो कि दोस्तों हमें देखने को मिलता है कि ब्रॉन ब्रेकर वहां पर चैलेंज ठोक देते हैं। सेमी को एक चीज कहते हैं कि बेटा तू हमसे ना बच पाएगा। आगे चीजें गर्म हो पाती, सेमी दोस्तों अपनी चैंपियनशिप को हवा में होल्ड भी कर देते हैं और गाइस चीजें ज्यादा गर्म हो पाती कि शेमस ही आ जाते हैं। शेमस कहते हैं कि आ, देखो सेमी मैं तुम्हें फेस करना चाहता हूं। ब्रॉन कहते हैं क्या तुम मुझे नहीं देख पा रहा, मैं रिंग के अंदर हूं। यहां दोस्तों शेमस कहते हैं ब्रॉन से, देख मैं मानता हूं तू काफी अच्छा एथलीट है, लेकिन बेटा अभी तुम नए हो, पीछे चले जाओ, स्टेप डाउन कर जाओ। हमें बीच में सेमी आते हुए नजर आते हैं और ये चीज कहते हैं कि अगर तुम दोनों के बीच में कुछ है ना तो क्यों ना तुम दोनों के बीच में मैच हो जाए और मैं देखूं कि तुम में से कौन ज्यादा पावरफुल है। हम लोगों को दोस्तों अब देखने को मिल रहा है दोस्तों ड्रैगन ली का मैच। ड्रैगन ली दोस्तों कार्लिटो को फेस करे थे। मैच के अंदर दोस्तों हमें फिर से वही चीज देखने को मिली है। लिव मॉर्गन ने फिर से इंटरफेरेंस की, कार्लिटो दोस्तों फायदा उठा गए यहाँ जजमेंट डे की इंटरफेरेंस का, लिव मॉर्गन एंड बाकी के सुपरस्टार के इंटरफेरेंस का कार्लिटो फायदा उठा गए, बैक स्टेप लगाकर उन ड्रैगन ली को पिन कर दिया। हम लोगों को दोस्तों अल्बा एंड फायर को फेस करते, फेस ऑफ करते हुए दोस्तों नजर आ रही है शेना एंड स्टार्क। ये चीज कह रही है कि हम नेक्स्ट इन लाइन है क्योंकि हम ऑलरेडी आपको हरा चुके हैं। इस दौरान दोस्तों हम लोगों को अब जो अगला सेगमेंट देखने को मिल रहा है वो था Drew McIntyre का। Drew McIntyre का सेगमेंट दोस्तों काफी तगड़ा था। और सच्ची बात बताऊं आज की रॉ इसलिए भी चर्चा में क्योंकि ड्रू ने दोस्तों इसमें सिर्फ तीन लाइनें कही। ड्रू मैकिंटायर रिंग के अंदर आते हैं, हर कोई सीएम पंक चैन लगाता है। ड्रू के पहला वर्ड यही रहता है, सीएम पंक, हाँ सीएम पंक, स्क्रू दिस, मैं इस कंपनी को छोड़ रहा हूं, I quit, screw this company, I quit, ये उनकी लाइंस थी। और गाइज उन्होंने रिंग को लीव कर दिया, बाहर जाते हैं, बैक स्टेज जाते हैं और ट्रिपल एच उन्हें पकड़ लेते हैं। कैमरास में दिखाया जाता है आफ्टर कमर्शियल ट्रिपल एच उन्हें समझा रहे हैं। ड्रू मैकिंटायर कहते हैं कि मैंने सुनना ही नहीं है, I am done. जिस पर एडम पियर्स जाते हैं उनके पीछे और कहते हैं कि मेरी बात सुनो, ऐसे कंपनी को नहीं छोड़ते हैं। ड्रू मैकेंटायर कहते हैं तुम सबके सब ऊपर से नीचे मिले हुए हो, मुझे लड़ना ही नहीं है। तो यहाँ ड्रू मैकेंटायर ने दोस्तों रेसल करने से मना कर दिया है और ये चीज कह दी है screw W W E, I quit. बात की जाए दोस्तों इसके बाद क्या हुआ है, तो हाँ दोस्तों ड्रू मैकिंटायर के डब्ल्यू छोड़ने के बाद जो अगली चीज हम लोगों ने देखी वो था डैमेज कंट्रोल का मैच। ये मैच दोस्तों हो रहा था कटाना एंड जो केडन की टीम है उनके खिलाफ। मैच के अंदर दोस्तों हमें लायरा वॉलकेरिया की तरफ से इंटरफेरेंस देखने को मिली, जिसके तहत दोस्तों केडन की टीम इसमें जीत गई है। मुझे मैच काफी घटिया लगा, आज की रॉ में सिर्फ यही एक वीक मैच था। इसके बाद दोस्तों काफी सॉलिड मैच हुआ है जो कि शेमस एंड ब्रॉन ब्रेकर के बीच में हुआ। मैच को दोस्तों सेमी देख रहे थे। मैच के अंदर दोस्तों क्या चीज होती है कि शेमस काफी डोमिनेट कर रहे हैं जैसे में, लेकिन बीच में आ जाता है विंची जो कि उनकी टाइम पकड़ लेता है और दोस्तों अटैक कर देता है। मैच वहां दोस्तों नो कॉन्टेस्ट में खत्म होता है। इस दौरान दोस्तों शेमस उन्हें टेक आउट करने लगते हैं, Bron Breakker out of nowhere आकर शेमस को स्पेयर कर देते हैं। उसके बाद जाने लगते हैं और विंची को लगता है सही मौका है पीटने का शेमस को, लेकिन out of nowhere Bron Breakker पूरा घूम के आए तेईस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से और स्पीयर धर दिए विंची को। सेमी के होश फाख्ता हो गए और गाइस लिटरली ब्रॉक लैसनर वाली वाइब आई मुझे। वहां हर कोई चिल्लाता है होली शिट होली शिट। वहां दोस्तों सेमी की आंख में डर था, ब्रॉन ब्रेकर बहुत खतरनाक लग रहे थे। यहां दोस्तों सेगमेंट खत्म होता है और ये चीज साफ है कि ब्रॉन ब्रेकर आगे जाकर सेमी को फेस करने वाला है चैंपियनशिप के लिए। बैक स्टेज दोस्तों लिव मॉर्गन जो है, जो कि दोस्तों पूरे के पूरे शो में डॉम की वेस्ट पहनकर घूम रही थी, उनकी जो कोटी सी रहती है वो पहनकर घूम रही थी, उन्हें डॉम पकड़ लेते हैं। वो कह-, कहते हैं कि यार तू मेरी कोटी पहन के घूम रही है, मुझे दे दे। लिव कहती है खुद ले ले। जिस पर दोस्तों डॉम धीरे धीरे करके दोस्तों उनकी वेस्ट उतारने लगते हैं कि ये सब देख लेते हैं। डेमियन प्रीस्ट, डेमियन प्रीस्ट कहते हैं डॉम ये क्या कर रहे हो, जिस पर दोस्तों डॉम वहां से चल देते हैं और लिव दोस्तों अपनी जो वेस्ट रहती है, डॉम की जो वेस्ट रहती है उन्हें पकड़ा देती है। अ, डेमियन समझाते हैं लिव से और लिव को कहते हैं वो तुझ में इंटरेस्टेड नहीं है। लिव कहती है शायद वो मुझी में इंटरेस्टेड है और सेगमेंट खत्म हो जाता है। इसके बाद दोस्तों डब्ल्यू वाले Kofi versus Karrion Kross next week के लिए कंफर्म करते हुए नजर आ रहे हैं। दोनों के बीच में दोस्तों फाइट देखने को मिलेगी। प्लस दोस्तों डब्ल्यू वालों ने ट्रिपल थ्रेट कंफर्म कर दिया है जो कि स्ट्रोमैन, चैड और रीड के बीच में होगा।
और महिलाओं के बीच में भी दोस्तों मनी द बैंक का क्वालिफायर होगा नेक्स्ट वीक वॉल्केरिया शेना बेजलर और कायरी सेन के बीच में। मेन इवेंट दोस्तों Jey Uso versus Finn Balor versus Rey Mysterio था, जो कि क्वालिफायर था पुरुषों का। इससे पहले दोस्तों हमें आ, काफ़ी ज़्यादा अनुभूति थी कि इसके अंदर कुछ बड़ा होने जा रहा है। मैच दोस्तों काफ़ी सॉलिड जाता है। यहाँ दोस्तों एंड में क्या चीज़ देखने को मिलती कि रे को पीटने आ जाते हैं जजमेंट के मेंबर्स, जहाँ उन्हें टेक आउट करने ब्रॉन स्ट्रोमैन आते हैं, जो कि दोस्तों ऑडियंस में से होकर उनके पीछे भाग जाते हैं। अब रिंग के अंदर दोस्तों फिन बैलर अपना फिनिशर लगा देते हैं रे को कूडाग्रा, लेकिन उन्हें नहीं पता होता है जे ऊपर से कूद रहे हैं, जो कि दोस्तों स्प्लैश लगाकर वहाँ पिनफॉल ले लेते हैं। जे उसो यहाँ क्वालिफाई कर जाते हैं और पहले व्यक्ति बनते हैं जो कि मनी द बैंक के अंदर उतरने वाले हैं। जहाँ दोस्तों जे जैसे ही निकले वहाँ लाइट्स आउट होगी, ब्लैक आउट हो गया और वही दरवाजा देखने को मिला जो कि ब्रे वाइट के केस में देखने को मिला था। और उस दरवाजे में से चलकर दोस्तों एक बहुत ही डरावनी महिला आती है, जो कि आप जानते हैं सिस्टर एबिगेल थी। और ऑब्वियसली दोस्तों ये कौन है मुझे बताने की जरूरत नहीं है। और फिर दोस्तों कैमरा पीछे जाता है जहां हमें मर्सी देखने को मिलता है। मर्सी से पहले रैम्बलिन रैबिट देखने को मिलता है। रैम्बलिन रैबिट दोस्तों none other than Erick Rowan है। और फिर दोस्तों मर्सी द बजर देखने को मिलता है, जो कि आप जानते हैं डेक्स्टर लूमिस है। और गाइज उसने सारे के सारे मेंबर्स को टेक आउट किया हुआ था, ट्रिपल एच को टेक आउट किया हुआ था, इवन ब्रॉन स्ट्रोमैन को टेक आउट किया हुआ था उसने। और काफी ज्यादा तोड़फाड़ वहां हो रही थी, हर कोई टेक डाउन था, धुआं निकल रहा, टेलीविजन गिरा हुआ। वहां दोस्तों फिर कैमरा और पीछे जाता है जहां हमें पिग देखने को मिलता है, हस्की द पिग देखने को मिलता है, जो कि जोई गेसी है एनएक्सटी का। और फिर दोस्तों पीछे एंड में हम लोगों को देखने को मिलता है वो बंदा जिसका सभी को इंतजार था, यानी कि अंकल हाउडी उर्फ बो डालस। और फिर दोस्तों वो आता है उन सभी के साथ और एक पोज देता है कुछ इस तरीके से। काफी डरावना सेगमेंट था, लिटरली याद आ गई दोस्तों ब्रे वाइट की। Wyatt 6 फाइनली अराइव कर चुकी है, आज की रॉ खत्म हो चुकी है। कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएगा। वीडियो आज की इतनी थी। वेल दोस्तों आज तक लेता ही धन्यवाद, शबक है।